दोस्तों आज का वीडियो हमारे इलेक्ट्रिकल दोस्तों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंस रखता है, क्योंकि इसमें switch से रिलेटेड बहुत सारी जानकारी मिलने वाली है। दोस्तों switch जो होता है बहुत ही इंपॉर्टेंस रखता है हमारे इलेक्ट्रिक के क्षेत्र में। तो दोस्तों हम सबसे पहले जान लेंगे कि इलेक्ट्रिक switch क्या है, इलेक्ट्रिक switch क्या है और इलेक्ट्रिक switch जो होता है कितने प्रकार के होते हैं, mechanical switch, electronic switch क्या है और ये कितने प्रकार के होते हैं। साथ ही साथ दोस्तों इसमें हम समझने वाले हैं कि latching switch क्या है और Momentary switch क्या है, मतलब latching switch versus momentary switch. बहुत सारी जानकारियाँ मिलेगी दोस्तों कि जो कि इलेक्ट्रिकल के इंटरव्यू के लिए ही बहुत ही इंपॉर्टेंस रखेंगी। तो आप इसे शुरू से अंत देखें ताकि कोई भी डाउट ना रह पाए आपको switch से रिलेटेड। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और समझते हैं switch के बारे में बहुत सारी बेसिक जानकारी, और साथ ही साथ इसको एडवांस लेवल पर भी ले जाएंगे, क्योंकि इसमें switch से रिलेटेड बहुत सारे पॉइंट्स जो है मिलने वाले हैं जिसकी जानकारी हमें होना ही चाहिए। चलिए दोस्तों अब समझ लेते हैं हम इलेक्ट्रिक switch को। दोस्तों इलेक्ट्रिक switch सबसे पहले हम समझ लेते हैं क्या होता है। दोस्तों इसका आसान सा आंसर होगा कि विद्युत परिपथ में विद्युत धारा के प्रवाह को नियंत्रित करने अर्थात प्रारंभ और समाप्त करने के लिए प्रयोग की जाने वाली युक्ति को विद्युत switch कहते हैं। इसमें कोई प्रोटेक्शन नहीं होता है। दोस्तों हम जो घरों पर switch यूज करते हैं ना, जिसको हम प्रेस करते हैं, दबाते हैं तो बल्ब जल जाता है, टीवी ऑन हो जाता है, मतलब कि जो भी हो, अगर हम उस switch की बात करें तो वे सारे switch क्या होते हैं, हमारे इलेक्ट्रिक switch होते हैं और इसमें कोई प्रोटेक्शन नहीं मिलता है। एमसीबी की बात करें, ये भी switch ही होता है, लेकिन ये switch नहीं कहलाता है, ये switch नहीं कहलाता है। क्यों? Switch की तरह काम करता है लेकिन switch नहीं होता है, क्योंकि इसमें प्रोटेक्शन मिलती है। एमसीबी हो या कोई ब्रेकर हो, चाहे ईएलसीबी हो, एमपीसीबी हो, एमसीसीबी हो, ये switch नहीं कहलाते हैं दोस्तों, ये switch नहीं होते हैं। Switch की जैसा काम कर लेते हैं लेकिन ये प्रोटेक्शन भी हमें देते हैं। जैसे कि हमारा एमसीबी होता है वो शॉर्ट सर्किट ओवरलोड से प्रोटेक्शन देता है। दोस्तों अब switch के प्रकार की बात करते हैं। Switch जो होता है दोस्तों दो प्रकार के होता है, एक mechanical switch जिसे लोग इलेक्ट्रिकल switch भी कह लेते हैं, और दूसरा होता है electronic switch. दोस्तों वे सभी switch जिसको सर्किट को नियंत्रित करने के लिए किसी भौतिक संपर्क अर्थात फिजिकल टच की आवश्यकता होती है होती है वो mechanical switch कहलाते हैं। जैसे हमारे घरों पर जो switch होता है उसको प्रेस करते हैं तो उसको हमें उसके पास जाना पड़ता है। लेकिन अगर बात करें हम दोस्तों electronic switch की, तो electronic switch में हमें जा कर के दबाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। वे सभी switch जिसको सर्किट को नियंत्रित करने के लिए किसी भौतिक संपर्क अर्थात फिजिकल टच की आवश्यकता न होती है वो electronic switch कहलाते हैं। ये switch सेमीकंडक्टर से बने होते हैं। दोस्तों mechanical switch हो या electronic switch हो, ये दोनों के दोनों switch बहुत ही इंपॉर्टेंस रखते हैं हमारे इलेक्ट्रिक के क्षेत्र में। तो इन सभी के बारे में जानकारी होना अति आवश्यक है।
mechanical switch जिसे हम इलेक्ट्रिकल switch के भी नाम से जान लेते हैं, चलिए उसके बारे में हम बारीकी से समझ लेते हैं। mechanical switch को चालू और बंद करने के लिए भौतिक संपर्क अर्थात इसके switch को किसी न किसी तरह से छूना पड़ता है। जैसे पुश बटन switch को दबाना पड़ता है, बेड switch को टॉप और बटन में दबाना पड़ता है, प्रेशर switch को जो होता है हवा के प्रेशर से दबाना पड़ता है, रोटरी switch को घुमाना पड़ता है इत्यादि। दोस्तों बहुत सारे switch आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे, जैसे कि पुश बटन switch में N O N C push button है, हमारा एक बेड switch है, एक बोर्ड switch आपको दिख रहा है, ये रोकर switch जो है ये हमारा एक रोटरी switch है। इन्हें जाकर संपर्क करना पड़ेगा, हमें हमें इनको छूना पड़ेगा, तभी जाकर के ये सर्किट को ऑन ऑफ कर सकते हैं। चलिए दोस्तों हम समझ लेते हैं mechanical switch की प्रकार को। दोस्तों mechanical switch के प्रकार की बात करें तो mechanical switch दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है latching switch और दूसरा होता है Momentary switch. Latching switch और Momentary switch. दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूँगा कि आप इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यहाँ पर mechanical switch के प्रकार को आपने समझ लिया होगा। अब चलिए latching switch को समझ लेते हैं। latching switch क्या होता है देख लेते हैं। वे switch जिसको एक बार दबा देने से चालू हो जाता है और छोड़ने के बाद भी चालू रहता है और फिर दोबारा दबाने पर बंद हो जाता है, latching switch कहलाता है। latching switch के अंतर्गत वे सारे switch आएंगे जिसको एक बार दबाएंगे तो या तो ऑफ या तो ऑन होगा और दोबारा दबाएंगे तो ऑन या ऑफ होगा। मतलब एक बार दबाएंगे अगर ऑफ होगा तो ऑन हो जाएगा और अगर ऑन होगा तो ऑफ हो जाएगा। ये switch जो होते हैं latching switch होता है। दोस्तों latching switch आप समझ गए होंगे। latching switch में क्या होता है आप पूरी जानकारी हासिल कर लिए हैं। चलिए आप समझते हैं Momentary switch को। Momentary switch दोस्तों बहुत ही आसान है इसको भी समझना। Momentary switch वे switch जिसको एक बार दबा देने से सर्किट चालू हो जाता है और छोड़ने के बाद बंद हो जाता है, Momentary switch कहलाता है। Momentary switch में दोस्तों हम जब तक प्रेस किए रहते हैं तब तक वो switch काम करता है, जैसे ही हम उसको छोड़ देते हैं फिर सर्किट अब जैसा था वैसे ही हो जाता है। दोस्तों जैसे बेल पुश बटन switch होता है, हमारा बेल switch होता है, उसको हम क्या करते हैं दबाते हैं, दबाते हैं तब तक हमारा घंटी बजता है, जैसे छोड़ते हैं घंटी बंद हो जाता है। तो इस प्रकार के जो भी switch होंगे वो Momentary switch कहलाएंगे। तो Momentary switch भी आपको क्लियर हो गया होगा। दोस्तों mechanical switch की बात करें तो mechanical switch दो प्रकार जो होते हैं उनको निम्न तरीके से भी समझ सकते हैं। इसमें दोनों switch आ जाएंगे, Momentary switch और latching switch दोनों आ जाएंगे। Single pole single throw switch S P S T, single pole double throw switch S P D T, double pole single throw switch S D P S T और double pole double throw switch D P D T, dual and line package switch D I P switch, push button switch, toggle switch और आठवां नंबर है लिमिट switch. नौवें नंबर की बात करें तो फ्लोट switch, आपने इन सारी स्विचों के बारे में सुना भी होगा। दसवां इंटरमीडिएट switch, अलेवेंथ की बात करें तो टू पी सिक्सटी switch, वाल ट्वेल्व नंबर की बात करें तो फ्लो switch, pressure switch और भी switch होता है जैसे temperature switch, joystick switch, knife switch और switch है रोटरी switch और भी switch है दोस्तों बोर्ड switch और भी है रॉकर switch. अगला ट्वेंटी की बात करें स्लाइड switch, ट्वेंटी वन की बात करें तो बेल switch और ट्वेंटी टू की बात करें तो बेड switch. तो बहुत सारे switch जो होते हैं दोस्तों मैकेनिकल होते हैं, क्योंकि इन्हें प्रेस करना पड़ता है, इनके पास जाकर इनको छूना पड़ता है या किस तरह से इनको छुलाना पड़ता है। तो अब चलिए समझ लेते हैं वन बाई वन करके इन सारे स्विचेस के बाद। Single pole single throw switch S P S T. Single pole single throw switch एक ऐसा switch है जिसमें केवल एक इनपुट होता है और यह केवल से जुड़ सकता है। इसका मतलब है कि इसमें केवल एक इनपुट टर्मिनल और एक केवल एक आउटपुट टर्मिनल होता है। Single pole single throw circuit में ऑन ऑफ switch के रूप में कार्य करता है। जब switch का सर्किट बंद होता है तो सर्किट चालू हो जाता है। तो दोस्तों आपको ये switch दिख रहा होगा जिसे रॉकर switch है ये। इसमें क्या होता है, इसको ऑन ऑफ करने के लिए हम प्रेस करते हैं और इस switch को ऑन कर देता है। दूसरी बात करें दोस्तों single pole single single pole double throw switch की, S P D T. S P D T switch एक ऐसा switch है जिसमें केवल एक इनपुट होता है और यह दो आउटपुट से जुड़ सकता है। इसका मतलब इसमें केवल एक इनपुट टर्मिनल और दो आउटपुट टर्मिनल है, लेकिन इसमें एक वक्त में केवल एक ही आउटपुट टर्मिनल को सप्लाई मिलेगी। जैसे कि ये सारे switch आपको दिख रहे हैं, ये हमारे सारे switch क्या है, S P D T type के switch है। हमारे घरों में भी सीढ़ियों की वायरिंग के लिए S P D T switch का, टू वे switch का इस्तेमाल किया जाता है। ये एक तरह से टू वे switch कहलाते हैं। तो आपको यहाँ पर single pole double throw switch के बारे में समझ में आ गया होगा। Double pole single throw switch D P S T. D P S T switch एक ऐसा switch है जिसमें दो इनपुट और दो आउटपुट टर्मिनल होता है। कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि इसमें दो S P S T switch लगे रहते हैं, अर्थात यह दो S P S T switch से मिलकर बनता है। जैसे कि ये सारे switch आपको दिख रहे होंगे, यहाँ पर ये सारे switch D P S T switch कहलाएंगे। क्लियर हो गया होगा दोस्तों। चलिए हम समझ लेते हैं आगे double pole double throw switch, जिसे हम D P D T switch के नाम से जानते हैं। दोस्तों D P D T switch एक ऐसा switch है जिसमें दो इनपुट और चार आउटपुट टर्मिनल होता है। कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि इसमें दो एस switch लगे रहते हैं, अर्थात यह दो S P D T switch से मिलकर बनता है। जैसे यह हमारा switch है, ये switch को हम क्या कहते हैं दोस्तों, D P D T switch कहते हैं, क्योंकि इसमें एक पोल से दो आउटपुट टर्मिनल मिल जाते, दो आउटपुट टर्मिनल को जोड़ा जाता है और एक टाइम में कोई एक ही आउटपुट टर्मिनल ऑन हो सकता है। Dual in line package switch, D I P switch. दोस्तों यह भी समझना आसान होगा। डी I P switch एक मैनुअल electronic switch है जो एक समूह में दूसरों के साथ पैक किया जाता है। इस प्रकार के switch को अन्य इलेक्ट्रॉनिक घटकों के साथ एक मुद्रित सर्किट बोर्ड पर उपयोग करने के लिए डिजाइन किया जाता है। आमतौर पर विशिष्ट स्थितियों के लिए इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के व्यवहार को अनुकूलित करने के लिए उपयोग किया जाता है। दोस्तों आपने इस प्रकार के switch को देखा ही होगा। ये सारे switch जो होते हैं दोस्तों डी I P switch कहलाते हैं। ये बहुत आसान था समझना, ये कोई हार्ड भी नहीं है। अगर आपको इस तरह के switch कहीं देखने को मिलते हैं तो उसे आप क्या कहेंगे, D I P switch, dual inline package switch. अब चलिए दोस्तों समझ लेते हैं पुश बटन switch और टोगल switch के बारे में। करें तो ये दो तरह के होते हैं, एक एनसी और एक एनओ। वह switch जिसको दबाने पर काम करता है और छोड़ देने के बाद नहीं, पुश बटन switch होता है। पुश बटन switch में आपको ये दिख रहा होगा switch, ये एनसी पुश बटन switch होता है और दूसरा एनओ पुश बटन switch. मतलब कि पुश बटन में दो तरह के switch आते हैं, एक एनसी पुश बटन और एक NO push button switch. Toggle switch की बात करें, वह switch जिसको ऑन ऑफ करने के लिए धातु का लीवर, लीवर लगा होता है, टोगल switch होता है। जैसे कि आपको इस प्रकार के switch, जो टोगल switch दिख रहा है, इसमें हैंडल होता है, उसको अप डाउन किया जाता है या राउंड में घुमाया जाता है। लिमिट switch और फ्लोट switch की बात करते हैं। लिमिट switch दोस्तों, इस प्रकार के जो switch आपको देखने को मिलते हैं ये सारे लिमिट switch होते हैं। लिमिट switch उपकरण को लिमिट में रखने के लिए उपयोग किए जाने वाला switch होता है। लिमिट switch में दो टर्मिनल्स देखने को मिलते हैं, एक एनसी का और दूसरा एनओ का। लिमिट switch बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है इंडस्ट्री switch के लिए, इंडस्ट्री में इसका switch बहुत इस्तेमाल होता है। फ्लोट switch लिक्विड जैसे कि पानी की लेवल ऑटोमेटिक कंट्रोल करने के लिए प्रयोग किया जाने वाला switch होता है। यह भी switch बहुत ज़्यादा देखा जाता है, लेवल के कंट्रोल के मतलब वाटर लेवल को नापने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो लिमिट switch और फ्लोट switch आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। इस तरह के अगर switch देखने को मिलते हैं तो आपको लिमिट switch और फ्लोट switch समझ लेना है कि कौन उसमें लिमिट switch है और कौन सा फ्लोट switch है।
दोस्तों अब चलिए समझ लेते हैं इंटरमीडिएट switch क्या होता है और टू पी सिक्सटी switch क्या होता है। इंटरमीडिएट switch की बात करते हैं तो दोस्तों ये सारे switch जो हैं इंटरमीडिएट switch ही कहलाते हैं। इंटरमीडिएट switch हम बात करें तो दो सिंगल वे switch को एक साथ जोड़ देने पर उनका क्रॉस कनेक्शन करने से जो switch बनता है वह इंटरमीडिएट switch होता है। इसका उपयोग स्टेयर में लाइटिंग के लिए किया जाता है। दोस्तों आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ये हमारा दो, जिसमें हमने एरो का सिंबल से इसको कनेक्ट किया है, दो सिंगल वे switch है और उसको क्रॉस कनेक्शन कर देने से वो switch जो बनता है उसे हम क्या कहते हैं हम दोस्तों, इंटरमीडिएट switch कहते हैं। अब टू पी सिक्सटी की बात करते हैं। टू पी सिक्सटी switch एक ऐसा switch है जिसमें दो इनपुट होता है और प्रत्येक इनपुट सिक्स आउटपुट टर्मिनल से जुड़ रहे होते हैं। दोस्तों टू पी सिक्सटी switch भी आपको समझ में आ रहा होगा। एक पॉइंट से सिक्स और दूसरे पॉइंट से भी सिक्स टर्मिनल को कंट्रोल किया जा सकता है, लेकिन एक समय में एक ही टर्मिनल को कनेक्ट करेगा टू पी सिक्सटी switch. तो दोस्तों आपको इंटरमीडिएट switch और two P sixty switch clear समझ में आ गया होगा। अब चलिए दोस्तों हम समझ लेते हैं अगले switch के बारे में। अगला switch है फ्लो switch और प्रेशर switch. दोस्तों इन्हें भी समझना बहुत आसान है। फ्लो switch मतलब क्या होता है, इस तरह के switch जो होंगे वो फ्लो switch होंगे और प्रेशर switch इस तरह के switch होंगे। वाटर के फ्लो के कारण ऑपरेट होने वाले switch को फ्लो switch कहते हैं। इसका प्रयोग फायर वाटर पाइपलाइन में फायर अलार्म को ऑटोमेटिक कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। सेफ्टी के नज़रिए से ये बहुत ही इंपॉर्टेंस रखते हैं, तो आप इसे ध्यान में रखें कि ये फ्लो switch होते हैं। प्रेशर switch की बात करते हैं तो एयर प्रेशर के कारण चढ़ने वाले switch को एयर प्रेशर switch कहा जाता है, प्रेशर switch कहा जाता है। अगर मान लीजिए किसी प्रेशर से हम किसी प्रेस को, switch को ऑपरेट करते हैं तो प्रेशर switch होता है। इस तरह के आपके switch कहीं भी दिखते हैं तो ये सारे switch क्या होते हैं, प्रेशर switch कहलाते हैं। तो आपको प्रेशर switch या फ्लो switch ये सारे इंडस्ट्रीज़ में ज़्यादा यूज होने वाले switch होते हैं, तो आप इन्हें ध्यान में रखें। अब चलिए दोस्तों हम प्रेशर switch के बाद देख लेते हैं टेम्परेचर switch और देख लेते हैं जॉयस्टिक switch को। टेम्परेचर switch क्या होता है दोस्तों, ये जो switch है ना टेम्परेचर को सेंस करके ऑपरेट होता है। टेम्परेचर switch के द्वारा चलने, टेम्परेचर के द्वारा चलने वाले switch को टेम्परेचर switch कहा जाता है। टेम्परेचर switch में आ, उसके जो नीचे होता है ना उसके पूंछ पे क्या होता है, एक तरह का बायोमेटेलिक कॉन्टेक्ट लगे होते हैं जो कि टेम्परेचर को सेंस कर लेता है और उसके बाद क्या करता है, switch को ऑफ और ऑन करता है। जॉयस्टिक switch क्या होता है, उसमें लीवर लगा होता है, वो वाला switch जॉयस्टिक switch होता है। और नाइफ switch की बात करें दोस्तों तो इसमें छुरी के आकार का मतलब कि एक हैंडल होता है, उसको ऑन ऑफ किया जाता है। समान तरह से जिस तरह से हमारा ऑन ऑफ switch होता है ना, बेड switch या बोर्ड switch, उस तरह के ही काम करता है। अब बात करते हैं रोटरी switch की। रोटरी switch और बोर्ड switch. रोटरी switch क्या होता है दोस्तों, ये सारे switch जो कि घुमाए जा सकते हैं, मूवमेंट करते हैं, राउंड में घूमने वाले switch को रोटरी switch कहा जाता है। रोटरी switch का इस्तेमाल भी कंपनी में ज़्यादा किया जाता है। घरों में भी पंखे को आ, कम ज़्यादा करने के लिए भी रोटरी switch का इस्तेमाल होता है। बोर्ड switch की बात करते हैं तो ये बोर्ड में लगे हुए switch को बोर्ड switch कहा जाता है। बोर्ड switch में आपको इलेक्ट्रिक बोर्ड में लगने वाले switch को बोर्ड switch कहा जाता है। आपको बहुत सारे बोर्ड्स देखते हैं, उसमें switch लगे होते हैं, वो जो switch होता है ना घरों पे, वो बोर्ड switch ही होता है। तो बोर्ड switch के अंतर्गत आपको टू वे switch भी आता है और सिंगल वे switch भी आता है, मतलब कि जिसमें केवल बटन पुश बटन होता है, और आपका ये अलार्म वाला switch भी इसके अंतर्गत आता है। बहुत सारे बोर्ड switch के ऊपर एक अलग से वीडियो दोस्तों बनेगी, क्योंकि उसके अंतर्गत बहुत सारे पॉइंट होते हैं जिसको समझना बहुत आवश्यक होता है। रोट रॉकर switch क्या होता है? रॉकर switch और स्लाइड switch, ये बहुत ही आसान है दोस्तों समझना है। रॉकर switch इस तरह के जो switch होते हैं ना, जो छोटे छोटे उपकरण में लगे हुए आपको दिखते होंगे, जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण होते हैं उसके साथ में ये सारे ऑन ऑफ के लिए switch लगे हुए होते हैं। आपने देखा होगा ये सारे switch जो होते हैं ना, रॉकर switch कहलाते हैं। स्लाइड switch की बात करें तो ऊपर नीचे खसकाने वाले जो switch होते हैं, switch होते हैं वो सारे स्लाइड switch ही कहलाते हैं, जिसको अप डाउन करके ऑपरेट किया जाता है। बेल switch, बेल switch वे सारे switch होते हैं जो कि एक तरह से पुश करने पर वर्क करते हैं और छोड़ देने पर वर्क नहीं करते हैं। इसका इस्तेमाल बेल को बजाने के लिए, घंटी को बजाने के लिए घरों पर किया जाता है। बेड switch, बेड switch मतलब कि बेड में कहीं भी हम लटकाने वाले switch को बेड switch कहते हैं। इसे हम कहीं भी लटका सकते हैं, आसानी से इसको ऑपरेट कर देते हैं। ये पूरी तरह से सेफ होता है, इसको पैक किया हुआ एक switch है और इसका इस्तेमाल बेड के साइड में इस किया जाता है, इसलिए इसको बेड switch दोस्तों कहा जाता है। आपको ये समझने में कोई डाउट नहीं होगा। अब चलिए दोस्तों हम electronic switch को समझ लेते हैं। दोस्तों electronic switch निम्न तरह के होते हैं। बाइपोलर ट्रांजिस्टर, ये भी एक electronic switch है। पावर डायोड, आपने डायोड देखा होगा, ये भी एक तरह का electronic switch है। मॉसफेट, ये भी electronic switch होता है। आईजीबीटी, ये electronic switch होता है। एससीआर जिसे सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर कहते हैं, ये भी एक क्या है, electronic switch होता है। ट्रायक हो गया, डायक हो गया, गेट ऑन ऑफ थायरिस्टर हो गए, ये जो होते हैं, ये भी electronic switch ही होते हैं। दोस्तों electronic switch बहुत ही इंपॉर्टेंस रखता है क्योंकि electronic switch हमारे वोल्टेज और करंट को बहुत आसान तरीके से क्या कर लेता है, कंट्रोल कर लेता है और इसी के द्वारा ही कंट्रोलिंग का कार्य किया जाता है। बाइपोलर ट्रांजिस्टर हो गया या पावर डायोड हो गया या जो हमारा ये मॉसफेट होता है या आईजीबीटी होता है, ये सारे के सारे बहुत ही इंपॉर्टेंस रखते हैं इलेक्ट्रॉनिक के क्षेत्र में, क्योंकि इनका इस्तेमाल करके बहुत ही अच्छे से स्विचिंग कराई जाती है। इनके अंदर जो स्विचिंग होता है ना, बहुत फास्ट होता है, बहुत ही फास्ट। दोस्तों आप एससीआर का नाम सुना होगा, सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर। ये दोस्तों वीएफडी में ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। डायक हो गया, ट्रायक हो गया, गेट ऑफ थायरिस्टर हो गया, गेट टर्न ऑफ थायरिस्टर हो गया, सारे सारे जो होती है स्विचिंग बहुत फास्ट होती है। और ये सारे के सारे जो switch होते हैं वो कहाँ इस्तेमाल किए जाते हैं, हमारे सेम इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण में इस्तेमाल किए जाते हैं और इनका प्रयोग बहुत ही इंपॉर्टेंस रखता है इलेक्ट्रॉनिक्स के क्षेत्र में। तो दोस्तों आपको यहाँ पर समझ में आया होगा, इसके ऊपर विस्तृत जानकारी जो चाहिए कि एस जो हमारा ये थायरिस्टर है या डायोड है या एस सी आर है, कोई भी ऑयल सेमीकंडक्टर है, इनका इस्तेमाल करके स्विचिंग के रूप में कैसे होता है, तो उसके ऊपर वीडियो बनाया जाएगा। दोस्तों आप उसे कमेंट करें, उस पर एक्सप्लेनेशन मिलेगी। Thanks for watching this video दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर। अगर कोई भी सुझाव हो, कमेंट्स हो तो आप ज़रूर इससे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें ताकि उसके ऊपर वीडियो सोचकर बनाया जाए। ऑल द बेस्ट, मिलते हैं थैंक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye, see you again.